सब्सक्राइब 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 तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बता हूंगा कि यह जो स्क्रीन पे एरोड है उसको कैसे आप फिक्स कर सकते हैं तो बैसिकली दोस्तों यहां पर प्रॉब्लेम क्या हुआ है मैं आपको वह बता रहता हूं ठीक है यहां पर देख सकते हैं मैं जब इंटरन्य Arbeits में डिवाइस में य्टिक जोकि इस दिवाइस का बलुथूट में यूस कर रहता लना तो यहां बंहें ह्ता है को आपको क्या करना चाहिए कैसे प्रॉब्लेम सोल्फ़ोंगा आजके इस वीडियो पर मैं आपको सॉलूशन बता देने वालों सिंपल साइस सॉलुइशन होगा यहाँ पर ठेके कुछ बैसिक सॉलुइशन में आपको बता दूँगा उसके बाद सेटिंग आपको कैसे करना है सेटिंग आप करने के बाद सौल फोजगा आपका प्रॉब्लम ठेके तो वीडियो के साथ बने रहे हैं दोस कर सकते हैं या धूपिर आपको इसक्रीन पर वातसेप – किंटेक में जाएगा जलेए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना चाहिए तो उसके रहे दोस्तों आप सेटिंग पर दैए सेटिंग बर जाने के बाद स्कॉल कर लेगार राउन कीजिये और यहां पर आपको मिलेगा जेनेरल मेनेज्मेंट इसके बाद इसके बाद मोबाइल पासवोड जो भी है उसको सेट कर देना बर देना है और सेटिंग को रिसेट कर लेना है इसे ने setting reset हो जाएगा आपका Bluetooth connection भी reset हो जाएगा तो connection पर जाये उसके बाद में और Bluetooth को इनेबल कीजिए जाये Bluetooth के option पर ठेक है और उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको उस device को select करने जिस device का आपको Bluetooth यूज़ करना है तो यहां पर setting पर click करें और इस button को enable करने की कोशिश करें लेकिन दोस्तों आपको अभी भी problem आएगा ठीक है आपको अभी भी problem आएगा क्योंकि दोस्तों यहाँ पर internet access उस device में enabled नहीं है ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते है could not connect तो यहाँ पर जो आपको रेटमी का जो फोन दिखाई देरा है ठीक है जो फोन मोडल आपको दिखाई देरा है स्क्रीन पर तो उस mobile पे Bluetooth टेटरिंग इनेवल होना चाहिए ठीक है तो जो भी mobile से आपको Bluetooth टेटरिंग यूज़ करना है उसके device में जाए ठीक है आपको आपक इनेवल कर देना है ठीक है इसको इनेवल करने के बाद ही दोस्तों आप अपने mobile पे जाए कनेक्शन पे क्लिक कीजिए उस device पे इंटरनेट fix हो जाएगा तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप इस problem को fix कर सकते हैं यह जो problem में दोस्तों आपकी device में से नहीं आते हैं ठीक है जहां कहीं से भी आप Bluetooth को कनेक्श कर रहें और जिस mobile से आपको internet access चाहिए उस mobile के Bluetooth सेटिंग पर जाए Bluetooth टेटरिंग को इनेबल करें और आप आपके mobile पर जाके सेलेक कीजिए internet access को ठीक है Bluetooth के option पर जाके internet access को select कीजिए और उसके बाद connect भी हो जाएगा problem भी fix हो जागा यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको basic सा solution बता है अगर problem आते हैं तो आप reset कर दीजिए Bluetooth settings को तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने problem को fix कर सकते हैं उ झराची